So guys welcome to Daily Football Madness और as per latest reports Barcelona force कर रही है। मैं फोर्स का वर्ड यूज़ करूंगा कि Barcelona जो है वो Gundogan को फोर्स कर रही है टू लीव Barcelona. और uh, पहले ये न्यूज़ आ रही थी that Gundogan wants to leave Barcelona, लेकिन उसके पीछे जो है वो एक स्टोरी है। देखिए, मुझे तो इस मैनेजमेंट की कुछ समझ नहीं लगती। बारसा को चाहिए था एक लेफ्ट विंगर, बारसा को चाहिए था एक सीडीएम, बारसा लेके आए डेनी ओल्मो को, बारसा अब डेनी ओल्मो को रजिस्टर नहीं कर पा रहे। और तकरीबन मुझे लगता है कि हर स्क्वाड के प्लेयर के बाहर जाके मिन्नतें कर ली इन्होंने। Frenkie de Jong, Araujo, Raphinha, Ferran Torres, कोई भी जो है वो छोड़ना नहीं चाहता या फिर किसी को भी सेल करना बारसा के लिए आसान नहीं है। तो बारसा ने ये सोचा है अब कि डैनी ओल्मो तो रजिस्टर हो नहीं पा रहे और उनकी पोजीशन के ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्लेयर हैं। रफीनिया छोड़ना नहीं चाहते, पेड्री को और गावी को शायद Barcelona बेचना नहीं चाहती, फरमीन को भी नहीं बारसा बेचना चाहती। तो अम, किस शरीफ इंसान को ढूंढें, और उन्होंने उस शरीफ इंसान को ढूंढा है जो कि परफॉर्मर है, जो कि प्रोफेशनल है, और वो हैं Gundogan, जिनके ऑलमोस्ट 19 गोल असिस्ट थे, one of our most in form players, one of our, our best players last season. और Barcelona जो है वो उनको बेचने का सोच रही है। क्यों? क्योंकि उन बारसा के पास कोई ऑप्शन नहीं है। बारसा वन रेशो वन में नहीं है। बारसा डेनी ओल्मो को साइन करने के बाद भी अभी तक रजिस्टर नहीं कर पाई। तो बारसा ये सोच रही है कि डेनी ओल्मो को, जो कि फर्स्ट प्लेस के ऊपर बारसा को लेने ही नहीं चाहिए थे, उनको रजिस्टर करने के लिए आपको one of your best performer जो लास्ट सीजन के हैं उनको बेचना पड़ेगा, और वो है Gundogan. तो ये कहानी है। और Gundogan शरीफ इंसान है, वो आया हुआ है पेप के स्कूल ऑफ थॉट से, सिटी के जो पेप का ही है ना स्कूल ऑफ थॉट, कि जो रुकना नहीं चाहता वो thank you so much, और जो जाना जो, जो वो सोच रहा है Gundogan के भाई बारसा मुझे फोर्स आउट कर रही है, इससे अच्छा कि भाई चाहिए नहीं, आपको डाउट्स है मैं चला जाता हूँ, ठीक है। तो Gundogan के पास इस टाइम ऑप्शंस हैं। सिटी की भी न्यूज़ आ रही है कि he might return to City, और वहाँ पे शायद ज़रूरत भी है, to be very honest. Gundogan आसानी से एक दो साल और दे सकते हैं। यार देखें, this is utter disrespectful towards Gundogan. वो ट्रेबल जीते थे और वो फिर सिटी का कॉन्ट्रैक्ट ऑफर छोड़ के आपके पास आए थे। अम, उनके पास सऊदी से ऑफर थी, वो आपके पास आए थे। देखिए दो पर्सपेक्टिव हैं। एक पर्सपेक्टिव इसके अंदर ये है कि भाई लोग कह रहे हैं डेनी ओल्मो यंग प्लेयर है, उसका टाइम है, साल बाद वैसे भी Gundogan ने चला जाना था। बिल्कुल पर्सपेक्टिव आपका ठीक है, ठीक है, लेकिन डिसरिस्पेक्टफुल है। अब जो फ्री एजेंट एक्सपीरियंस प्लेयर हैं वो आपके पास आए हैं, आप उनको डिसरिस्पेक्ट दे रहे हैं। अक्सर ऐसा हो रहा है कि यंग प्लेयर्स आपके पास आ रहे हैं, अभी विक्टर रो का केस चल रहा है, जो भी है, ठीक है, मिसहैप तो है ना, मतलब आपने चवल तो मारी है ना उसके अंदर। तो जब आप चवल मार रहे हैं एक्सपीरियंस प्लेयर्स के साथ भी, यंग प्लेयर्स के साथ भी, तो भाई नहीं आएंगे फिर प्लेयर्स फ्यूचर के, फ्यूचर में आपके पास। तो आपको रिस्पेक्ट देनी है, एक थोड़ा सा मोरल वैल्यूज, थोड़ी सी, I know financial situation खराब है, लेकिन भाई थोड़ी तो मोरल वैल्यूज रखे ना। How you can force out player like Gundogan to leave Barcelona जबकि बहुत से ऐसे प्लेयर्स हैं जो कि डिजर्व करते हैं Barcelona छोड़ना और वो नहीं छोड़ पा पा रहे। तो मुझे बिल्कुल लॉजिक नहीं समझ लग रही, जैसे मैंने आपको कहा है कि डेनी ओल्मो लाए हैं, अब डेनी ओल्मो रजिस्टर नहीं कर पा रहे, जो प्लेयर रिक्वायर्ड ही नहीं था, और उसको रजिस्टर करने के चक्कर के अंदर अब आप Gundogan को बेच रहे हैं। अब Gundogan के पास सिटी वाली ऑप्शन है, जैसे मैंने आपको कहा है वो वहां जा सकते हैं, that would be very good for him. Galatasaray की ऑप्शन है, he always mentioned कि वो जाना चाहते हैं टर्किश लीग के अंदर फ्यूचर के अंदर। सऊदी से काफ़ी ज़्यादा ऑफर्स हैं उनको, तो let's see. अभी सिटी की काफ़ी ज़्यादा रिसेंट रिपोर्ट आ रही है, but this is all messed up in my opinion, this is really really messed up. मतलब भाई बात सिंपल सी है, बारसा ना वन रेशो वन में है, ना बारसा के पास निको को साइन करने के पैसे हैं, ना बारसा के पास जुबीमेंडी जुबीमेंडी को साइन करने के कभी भी पैसे थे, और बारसा के पास डेनी ओल्मो जो कि आपने इंस्टॉलमेंट्स पे लिए हैं उनको भी रजिस्टर करने के आपके पास स्पेस नहीं है, जिसकी वजह से बिल्कुल न्यूज़ ठंडी हो चुकी है। These are all lies. इतने महीनों से, इतने तकरीबन दो तीन सालों से भाई हमें पता चल चुका है फाइनेंशियल सिचुएशन। अब झूठ आप अच्छा कर रही हैं बैकड्रॉप के ऊपर, उसके ऊपर डिस्कशन नहीं हो रही, लेकिन आप फ्रंट लाइन के ऊपर जो है वो कॉन्टिन्यूसली झूठ बोल रहे हैं और सच बोल रहा था चावी, ठीक है। अब हांसी फ्लिक अगर लिमिट, आपको क्या लगता है कि हांसी फ्लिक के एक लेफ्ट विंगर नहीं चाहते होंगे? क्या हांसी फ्लिक एक डीएम नहीं चाहते होंगे? क्या उनको मतलब वो खुश हैं कसाडो और बर्नाल को खिला के, दो इनएक्सपीरियंस डीएम्स को खिला के? अगर आप उनको मौका दें तो वो डेफिनेटली चाहेंगे कि साइन, कोई दुनिया का मैनेजर ऐसा नहीं है। तो अगर ये चीजें वर्क करती हैं तो इसके अंदर हांसी फ्लिक और उनकी जो मैनेजमेंट है, जो भी टीम है, उनका बहुत बड़ा रोल होगा। अगर if somehow he pulls a miracle और कहीं से जो है वो Barcelona जो है वो लालिगा जीत जाती है, तो that would be credit to them, क्योंकि बारसा की फाइनेंशियल सिचुएशन ये है कि डेनी ओल्मो को आप रजिस्टर नहीं कर सकते। तो बारसा अभी विक्टर रोक के बारे में देख रही है कि भाई विक्टर रोक शिफ्ट हो जाएं, पोर्टो इंटरेस्टेड है, thirty million, twenty million plus ten million add on, thirty million का कहीं ना कहीं पैकेज हो रहा है ये। विक्टर रोक को ऑफलोड करने के चक्करों में, या लांगले आप ऑफलोड नहीं कर सकते। कभी एथलेटिको मैड्रिड की न्यूज़ आती है अजीब सी, कभी ये न्यूज़ आ रही है बारसा उनका कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड कर रहा है ताकि उनकी जो सैलरी है वो जो है वो थोड़ी सी स्प्रेड आउट हो जाए। तो भाई there is absolutely no sense. Issue ये है कि they are trying to get offload, they are trying to offload Lenglet, they are trying their best to offload Ferran Torres, they are trying their best to offload many many other players, but as of now कुछ नहीं हो रहा। शायद विक्टर रोक हो जाए, एज ऑफ now ये न्यूज आ रही है कि विक्टर रोक वाला काम हो जाएगा, बट स्टिल बारसा को Gundogan को सेल करना पड़ेगा। ये एक मेजर सेल है, हमेशा से बात थी कि बारसा को एक मेजर सेल करना पड़ेगी जो कि वेज स्ट्रक्चर से उनकी जो वेजेस हैं वो हटें। और अनफॉर्चुनेटली जो कैजुअलिटी हैं जो कि हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे वो हैं Gundogan. तो that is the reality of Barcelona right now.
यार I don't know देखें एक्सपेक्टेशंस कम रखें हांसी फ्लिक को फुल सपोर्ट दें और जो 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 झूठ बोला जा रहा है पिछले दो महीने से उसको भी आइडेंटिफाई करें और उसके बारे में बोलने की कोशिश करें, बस मैं इतना ही कहूँगा। बाकी तो all the best Hansi Flick इससे ज़्यादा और क्या कहूँ भाई। आप Gundogan भी अब उससे ले रहे हैं। एवेंचुअली हो सकता है ये कि आप इमेजिन करें डेनी ओल्मो को साइन करेंगे हम। Gundogan will be leaving and we will be signing no one. There is a huge possibility that Barca will only able to register Dani Olmo by selling Gundogan, and that is the reality. That is the sad reality. So I would only say at the end दोबारा के best of luck Hansi Flick भाई आपके ऊपर ये सब कुछ अपना ओपिनियन दें in the comment section like कर दीजिएगा सब्सक्राइब कर दिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसका बारसा।